दोस्तों जब से प्रिथिवी पर मानो जाती का विकास हुआ है तब से लेकर आज तक हर एक मनुस्य एक दूसरे को नस्ट करने पर तुला हुआ है इसी चकर में कई देशों ने अपने अपने सुरक्षा के लिए ऐसे ऐसे खतरनाक हथियार बना लिये हैं जीने देख कर आप चौक जाएंगे तो आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे ही भविस्य के लिए बनाय जा रहे हथियारों को दिखाएंगे जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लिजिए चलिए सुरू करते हैं दोस्तों दूस मनों के टैंक के एक पुरे समुह को एक साथ नश्ट करने के लिए इस फ्यूचरिस्टिक हथियार को बनाया जा रहा है दोस्तों खबर मिलते ही सबसे पहले गारी में लगे कंटीनर से ये खी साथ 100 मिसाइलों को एक एक करके छोड़ दिया जाता है उसके बाद इन मिसाइलों में लगे फैन हावा में ओपन हो जाते हैं जिसे सभी मिसाइले के कतार में उरने लगते हैं और दूस्मनों के सर पर मटराने लगते हैं उसके बाद इस मिसाइल में लगे कैमरे की मदद से एक सैनिक ओपरेटर टैंकों की इस्तिती पता करता है फिर अपने स्क्रीन पे एक एक टैंकों को सिलेक्ट करके एक सिक्वेंस में मिसाइलों को छोड़ते जाता है उसके बाद ये मिसाइले कुछ इस तरीके से दुस्मनों का नामों निशाल मिटा देती है दोस्तो ये करांती कारी अभिसकार एक साथ तीस टैंकों को नश्ट कर सकता है एंटी टैंक बीपन्स दोस्तो ये अभी रूस द्वारा डिजाइन किया गया एक फ्यूचरिस्टिक हथियार है जिसे दुस्मनों के टैंक को नस्ट करने के लिए डिजाइन किया गया है सबसे पहले इस बीमान में मिसाइलों से भरा कंटेनर को लोड कर दिया जाता है फिर रिमूट की मदद से इस बीमान से एक एक मिसाइल को कुछ डिस्टेंस पे गिराया जाता है दोस्तो ये मिसाइल इतनी तेज गती से गिरती है कि ये जमीन के नीचे धस जाती है इसके बाद इससे एक केमरा बाहर निकल जाता है जो दुस्मनों पर नजर गराय रखता है इसके बाद जैसे ही दुस्मनों का टैंक इसके रेंज में आता है वैसे ही इससे एक फाइलिंग करन बाहर निकल जाता है और कुछ इस तरीके से दुस्मनों के टैंक को नस्ट करते जाता है दोस्तो यह अब इस कार भी एक परकार का टैंक रोधी हत्यार ही है और इसका डिजाइन भी दुस्मनों पर काबू पाने के लिए किया गया है सबसे पहले इसे एक बीमान से एक एक करके नीचे गिराया जाता है फिर इसमें लगे पैरा सूट की मदद से यह हत्यार बरही या सानी से सर्फेस पे ड्रॉफ हो जाती है दोस्तों इस कमाल के हत्यार में कई एड्वांस लेवल का टेकनोलोजी लगा है जिससे यह पैरा सूट भी इसके अंदर चली जाती है उसके बाद यह हत्यार खुद को सर्फेस जैसा आउरन से ढख लेता है जिससे स्काई केमरे से भी इसे डिटेक्ट नहीं किया जा सकता कि यहां कोई हत्यार भी है और वाई से घासी समझता है इस डिवाईस के उपर का भाग सूलर पैनल से ढखा होता है और इसी के अंदर में सूटर लगा होता है जैसे ही दुस्मनों का टैंक इसके रेंज में आता है वैसे ही जट से ओपिन हो जाता है और 360 डिगरी घुमते हुए फाइलिंग करने लगता है दूस्तों इस कमाल के फ्यूचरिस्टिक हपियार के लिए एक लाइक तो बनता है दूस्तों इस अभी सकार को देख कर कोई कह भी नहीं सकता है या अभी इसकार इतना पाउर्फुल भी हो सकता है सबसे पौल इस गारी की मदद से सौरको के किनारे इस खतरनाक वीपंस को जमीन के अंदर डाल दिया जाता है उसके बाद उससे एक कैमरा बाहर निकल जाता है जैसे ही गारी इसके करीब आती है तब ये कैमरा उस गारी के नंबर को डिटेक्ट करती है और कुछी इस तरीके से उसे सूट कर देती है दोस्तो यह एक छोटा सारी मोट कंट्रोलिंग टैंक है जिसे आप एक जगह पर बैट कर रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं इस छोटे से टैंक में कई केमरे और कई एडवांस लेवल का सेंसर लगा है जिससे ये टैंक वरी ही आसानी से दुस्मनों को देख लेती है और उसे नस्ट कर देती है ये टैंक अपने सामने आने वाली बढ़ाओं को बरी आसानी से पार कर जाती है और पूरे तिन सव साल डिग्री तक मूब करके फायरिंग कर सकती है अ कि इस दो आप आप जातो दूस्तों आपने आज से पहले ड्रोन तो बहुत सारे देखे होंगे लेकिन ऐसा ड्रोन आज से पहले आपने कभी नहीं देखा होगा या एक कमाल का फ्यूचरिस्टिक फाइरिंग ड्रोन है जो एक जगह पर स्टेबल होकर दुस्मनों का नामों निसान मिटा सकती है सबसे पहले इस 20 साल ड्रोन को एक गारी की मदद से लाया जाता है फिर इस ड्रोन के हर एक पार्ट को रिमोट की मदद से अर्जिस्ट कर दिया जाता है उसके बाद ये ड्रोन कुछी इस तरीके से हावा में उरते हुए फाइरिंग करते जाती है दोस्तो आप इस फिल्चरिस्टिक विपन्स के बारे में क्या सोचते हैं क्या ये हथियार हमारे सैनिक भाईयों के पास भी होना चाहिए हमें कमेंट में अपनी राय जरूर बताईएगा और आसा करते हैं कि ये जनकारी आपको काफी पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक किजिएगा और अपने फ्रेंड के पास इसे सेर जरूर किजिएगा ताकि उनको भी ऐसी जनकारी मिल पाए दोस्तो ये वीडियो हमने बरी वहलत से बनाई है तो प्लीज हमारे इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किजिएगा मिलते हैं फिर आपसे ऐसी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद